Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. JSSC CGL 2022 के लिए बहुत सारे टॉपिक जो हैं इस चैनल में चलाए जा रहे हैं। आप यदि JSSC CGL के एस्पायरेंट हैं तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। झारखंड इतिहास का जो टॉपिक सुबह में चल रहा है तो उसके क्वेश्चन अभी नहीं कराए जा रहे हैं, क्योंकि मैंने बताया था बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर आप क्वेश्चन नहीं करा रहे हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि एक बार झारखंड का जो क्षेत्रीय राजवंश है, झारखंड का जो क्षेत्रीय राजवंश है वो कंप्लीट हो जाएगा, फिर साथ में सारे क्वेश्चंस करा दिए जाएंगे। ओके, अभी क्या है कि हम लोगों ने मुंडा वंश पढ़ा है, डिटेल है सब कुछ पढ़ रहे हैं हम लोग। उसके बाद हम लोगों ने नागवंश पढ़ा, ओके, और अभी पलामू का रक्सेल खत्म हुआ था और चेरवा स्टार्ट हुआ है। तो ये सब जब कंप्लीट हो जाएगा क्षेत्रीय राजवंश, फिर हम लोग क्वेश्चंस करेंगे। ये जो है जिसमें हम लोग Jssc और जेपीएससी के प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन से एक हज़ार क्वेश्चनों का सीरीज चला रहे हैं, तो ये कहने का एक हज़ार है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। और यदि आप डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देख रहे हैं, जो बताए जा रहे हैं एक्सप्लेनेशन, अगर उसको आप देख रहे हैं तो आपके चार से पाँच हज़ार क्वेश्चन इस सीरीज में कंप्लीट होने वाले हैं। आप यहीं से समझ सकते हैं कि चार से पाँच हज़ार क्वेश्चन करने में कितने सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे। एक चीज़ और, बहुत सारे क्वेश्चन का रिपीटेशन मिलेगा। मैंने क्वेश्चन को एज it is यहाँ पर रखा है, आप ताकि देख पाए कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। जैसे कि देखिए ये जो है ये दरोगा वाला सेट है। इसके पहले मैं क्या करता था, एक स्लाइड में एक क्वेश्चन रहता था, तो वो Jssc और जेपीएससी के अदर देन सब इंस्पेक्टर उसके क्वेश्चंस थे। अब ये क्या है कि इसमें तैंतीस सेट है, हर सेट में झारखंड से तीस क्वेश्चन है। अब कितना हो गया, यहाँ पर नौ सौ नब्बे क्वेश्चन हो जाता है। अब नौ सौ नब्बे क्वेश्चन मैं टाइप करने बैठूंगा, जबकि दिखाना यही है, तो ये पहले से प्रिंटेड है तो मैं इसी को लेकर चलूंगा। आंसर इसमें लिखा हुआ है, लेकिन देखिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि आंसर से मतलब नहीं है, क्वेश्चन से जो टॉपिक कवर हो जा रहा है, जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उस पर ध्यान देना है। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये जो है लेक्चर नंबर थर्टीन है, बारह लेक्चर कंप्लीट हो चुका है। तो पहला लेक्चर <coughs> पहला क्वेश्चन, दो हज़ार में राज्य बनने के बाद से झारखंड के जो छह मुख्यमंत्री बने हैं तो उनमें से कितने भारतीय जनता पार्टी के बने हैं? इस तरह के क्वेश्चन के लिए आप तैयार रह सकते हैं। तो देखिए अभी तक जो मुख्यमंत्री बने हैं, बाबूलाल मरांडी बने हैं, ओके, उसके बाद फिर अर्जुन मुंडा बने हैं, अर्जुन मुंडा बने हैं, मधु कोड़ा, शिबू सोरेन, हेमंत सोरेन, रघुवर दास। ये छह लोग, एक दो तीन चार पाँच छः, ये छह लोग मुख्यमंत्री बने। बाबूलाल मरांडी जो बने थे ये उस समय बीजेपी से थे, उस समय बीजेपी से थे और ये एक बार मुख्यमंत्री रहे। अर्जुन मुंडा जो हैं ये तीन बार मुख्यमंत्री रहे हैं, तीन बार, ओके, और ये भी बीजेपी से थे। इनका सेकेंड टर्म, फोर्थ टर्म और एट्थ टर्म था, ओके। जो मधु कोड़ा बने हैं, मधु कोड़ा ये निर्दलीय थे, ये निर्दलीय थे। शिबू सोरेन जो बने हैं ये झारखंड मुक्ति मोर्चा, ठीक है, तो इस इससे बिलोंग करते हैं और ये तीन बार मुख्यमंत्री बने और इनका जो टर्म था ये क्या था, तीन छः सात, ये इनका टर्म था। और हेमंत सोरेन ये नाइन्थ मुख्यमंत्री थे और अभी प्रेजेंट में इलेवेंथ है। दसवें मुख्यमंत्री थे रघुवर दास और ये भी बीजेपी से थे, हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा। ओके, तो यहाँ पर देखिए झारखंड मुक्ति मोर्चा हेमंत सोरेन हो गया और शिबू सोरेन हो गया। मधु कोड़ा निर्दलीय है, बीजेपी से बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा और ये रघुवर दास, ठीक है, तो ये हो गए। अब यहाँ पर ये जो है अभी बाबूलाल मरांडी जब विधायक बने थे तो ये झारखंड विकास मोर्चा से थे। ओके, पहले ये बीजेपी में थे, जब मधु कोड़ा की सरकार आई थी, निर्दलीय थे, तो एक नए पार्टी का गठन हुआ झारखंड विकास मोर्चा, और बाबूलाल मरांडी ये झारखंड विकास मोर्चा में शामिल हो गए थे। ठीक है, अब इसका क्या विघटन हो गया, ये कंप्लीटली खत्म हो गया, अब सब अपने अपने पार्टी में लौट आए हैं। तो बाबूलाल मरांडी ये बीजेपी से। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि जो छह मुख्यमंत्री थे उसमें से भारतीय जनता पार्टी के कितने मुख्यमंत्री थे, तो एक, दो और ये रघुवर दास तीन, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ऑप्शन टू थ्री इसका सही आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट है Babulal Marandi the chief minister of of Jharkhand was from which political party, BJP से, ये बीजेपी से थे। ओके, यहाँ पर <coughs> जो बाबूलाल मरांडी है, अभी जो ये विधायक हैं, इनका विधानसभा क्षेत्र क्या है, विधानसभा क्षेत्र इनका है धनसार, ये याद रखना आपको। और यहाँ पर देखिए ये जो हैं मुख्यमंत्री बने थे, ये फर्स्ट टाइम झारखंड के जो मुख्यमंत्री बने थे, पहले मुख्यमंत्री, और ये पहले झारखंड विकास मोर्चा में थे, अभी बीजेपी में है, उसके पहले झारखंड विकास मोर्चा और उसके पहले बीजेपी में, ठीक है, तो ये भी याद रखना है। तो यहाँ पर क्या है कि उस समय कौन से पार्टी से थे, उस समय ये बीजेपी से थे, ऑप्शन वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है how many assembly seats are there in Jharkhand, कितनी आ, कितने विधानसभा सीट हैं, इक्यासी प्लस एक, मैं बता रहा हूँ क्या क्या। देखिए इक्यासी जो है इस पर चुनाव होता है टोटल। एक ये हुआ करता था एंग्लो इंडियन सीट था, ये जो है ये एंग्लो इंडियन सीट था। यहाँ पर आपको चार आर्टिकल याद रखना, ये पूछा जाता है, जेपीएससी का जो एग्जाम हुआ था सातवां पीटी, तो उसमें ही पूछा गया था। 330 आर्टिकल नंबर 330, आर्टिकल नंबर 331, आर्टिकल नंबर 332, आर्टिकल नंबर 333। ओके, तो ये जो 330 है ये क्या है, ये है शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए पार्लियामेंट में, मतलब सेंट्रल लेवल में ये हो गया एससी और एसटी का। वहीं एससी एसटी का विधानसभा मतलब स्टेट लेवल में ये हो गया 332।
ये विधानसभा में हो गया, ओके, विधानमंडल में, ये हो गया पार्लियामेंट में, लोकसभा, वो भी लोकसभा, ठीक है, और ये हो गया विधानसभा में। 331 जो है ये एंग्लो इंडियन के लिए है, या था ऐसा बोल सकते हैं, एंग्लो इंडियन के लिए था। कहाँ पर? ये था लोकसभा में। 333 जो है ये एंग्लो इंडियन था, कहाँ पर था? विधानसभा में। तो झारखंड में 333 के तहत एक सीट हुआ करता था, मतलब 81 में चुनाव होना है और एक एंग्लो इंडियन के लिए था। लेकिन जो 104था अमेंडमेंट हुआ है, 104था अमेंडमेंट जो हुआ है, 104था अमेंडमेंट 2020, इसके तहत ये जो आप देख रहे हैं एंग्लो इंडियन का सीट, मतलब कि 331 और 333, इसको खत्म कर दिया गया। जब ये ही खत्म हो गया तो ये बचेगा, ये तो खत्म हो गया ना, तो अब सिर्फ और सिर्फ इक्यासी सीट है, ठीक है। तो इसको भी जो है ध्यान में रखना है। ये हो गया। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर इसका आंसर नज़दीकी आंसर देखेंगे अब, क्योंकि इक्यासी तो है नहीं, तो यहाँ पर ऑप्शन फोर जो है अस्सी, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से टिक आप कीजिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित राजनीतिक दलों में से कौन सा दल जो कभी झारखंड राज्य में सत्ता में नहीं आई है? देखिए, झारखंड राज्य में सत्ता में नहीं आई, इसका मतलब ये है कि उस पार्टी का सरकार नहीं बना है, मतलब उस पार्टी से मुख्यमंत्री कोई नहीं बना है, इसका मतलब यही हुआ। ओके, जैसे कि बीजेपी की बात करें तो बीजेपी से तो बीजेपी की सरकार रही है, ये तो नहीं होगा। झारखंड मुक्ति मोर्चा, इसकी भी सरकार रही है, इसके मुख्यमंत्री भी रहे हैं। ओके, कांग्रेस और इंडिपेंडेंट, ये तो बिल्कुल नहीं रहा। अब इसमें कंफ्यूजन आपको होगा कि कांग्रेस टिक करें कि इंडिपेंडेंट टिक करें। ओके, कौन सत्ता में नहीं आया है? तो यहाँ पर देखिए, इंडिपेंडेंट, सॉरी इंडिपेंडेंट तो आया है ना, मधु कोड़ा, इंडिपेंडेंट निर्दलीय मधु कोड़ा, ये तो आया है। कांग्रेस जो है ये नहीं है। अगर आप सोचेंगे कि अभी तो है सरकार कांग्रेस की, झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस शामिल हो उसमें, लेकिन कांग्रेस का मुख्यमंत्री कभी नहीं बना है, इसलिए कांग्रेस इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। ओके, नेक्स्ट है, इसमें है झारखंड की वर्तमान, झारखंड की वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? तो झारखंड की जो वर्तमान उस समय 2017 की बात की जाए तो 2017 में राजबाला राजबाला वर्मा थी। ऑप्शन वन इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी कौन है प्रेजेंट में? अभी प्रेजेंट में है सुखदेव, सुखदेव सिंह, और ये जो है 1987 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। ओके, नेक्स्ट है झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष में हुआ है? ये जो है 1930 में स्टार्ट हुआ था और 1931 में कंप्लीट हुआ है। किसने डिजाइन किया है इसको? डिजाइन किया है इसको सैंडलो सैंडलो बैलर्ड। सैंडलो बैलर्ड ने इसे डिजाइन किया है। और इसमें राजभवन में एक हाउस है जिसको आ, क्या बोला जाता है? <coughs> ऑन्ड्रे हाउस, ठीक है। और ये जो हाउस है ऑन्ड्रे हाउस, इसको <coughs> कैप्टन हैनिंगटन ने डिजाइन किया है और ये 1850 से 1856 तक कमिश्नर का आवास हुआ करता था। ओके, ये जो है राजभवन, तो राजभवन का निर्माण 1931 में कंप्लीट हुआ, 1930 में स्टार्ट हुआ था। चलिए ऑप्शन देखते हैं हम लोग। ऑप्शन में यहाँ पर 31 है मार्च 1931, तो ये सही आंसर हो जाएगा। ओके, और किसने डिजाइन किया था, नाम याद रखना आपको, सैंडलो बैलट। नेक्स्ट है, झारखंड के गवर्नर द्रौपदी मुर्मू ने घोषणा की है कि वह रांची के निम्नलिखित अस्पताल द्वारा आयोजित दृष्टि दृष्टि कार्यक्रम में अपनी आंखों को इनमें से किस अस्पताल में दान देंगी। ओके, तो यहाँ पर एक प्राइवेट है, उसका नाम है प्राइवेट हॉस्पिटल, नाम है इसका Kashyap memorial eye hospital. Option four जो है ये इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, कश्यप मेमोरियल आई हॉस्पिटल, ये 2016 में रन फॉर विजन चलाया गया था, तो उसी में इन्होंने ये घोषणा की थी। नेक्स्ट है, झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? तीन बार लागू हुआ है, 2009, 2010 और 2013। सबसे लंबा 2009 में हुआ था, 344 दिन का। तो ये हो जाएगा ऑप्शन वन इसका सही आंसर। नेक्स्ट है, कोडरमा हजारीबाग, कोडरमा हजारीबाग औद्योगिक क्षेत्र किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? कोडरमा अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है। ओके, कोडरमा अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है और इसको जो है, इसको देश की अभ्रक राजधानी, भारत की अभ्रक राजधानी के नाम से भी जाना जाता है। एक क्वेश्चन आया था कि कहाँ पर अभ्रक पाया जाता है, उसमें कोडरमा ऑप्शन में नहीं था। कोडरमा के बाद गिरिडीह और उसके बाद हजारीबाग, ये तीन नाम आपको याद रखने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अभ्रक पाया जाता है जिसको <coughs> माइका भी बोला जाता है, ऑप्शन थ्री, और स्थानीय भाषा में इसको रूबी बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट है, Damodar valley corporation was established in the year. तो ये जो है दामोदर वैली कॉरपोरेशन डीवीसी, ये भारत की पहली, भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। और ये जो है डीवीसी दामोदर वैली कॉरपोरेशन, ये झारखंड और वेस्ट बंगाल में संचालित होती है। और ये कब एस्टेब्लिश हुआ है? ये 1948 में एस्टेब्लिश हुआ है। और यूएसए का जो टेनेसी वैली अथॉरिटी है, तो उसके तहत इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। और ये जो है दामोदर नदी लेकिन सिर्फ दामोदर नदी पर नहीं है, दामोदर बराकर ये सब मिलेंगे आपको। तो दामोदर नदी की बात की जाए तो दामोदर रिवर जो है ये ओरिजिन कहाँ है दामोदर रिवर का? ये है लातेहार, जो छोटा नागपुर पठार के पास का एरिया, वहाँ से इसका ओरिजिन है। और इसका मुहाना कहाँ है, ये गिरती कहाँ है? ये हुगली नदी में गिरती है वेस्ट बंगाल में। ओके, और सबसे लंबी, सबसे प्रदूषित, सबसे बड़ी नदी है दामोदर। ठीक है, तो यहाँ पर डीवीसी 1948 इसका सही आंसर हो जाएगा। हेडक्वार्टर इसका कोलकाता में है। नेक्स्ट है, झारखंड में कितने जिला उद्योग केंद्र हैं? तो झारखंड में देखिए, झारखंड में अगर आप मैप देखेंगे, मैप का यहाँ पर नहीं लगा हुआ है ना, देखिए ये जो एरिया है, तो ये जो एरिया है यहाँ पर गढ़वा, पलामू, लातेहार, ओके, गढ़वा, पालू, पलामू, लातेहार, ये हो गया। अब यहाँ पर क्या है कि एक ये एरिया हो गया, एक ये एरिया हो गया, ठीक है। उसके बाद उसके बाद एक एरिया ये है, यहाँ पर है आपका चतरा, फिर है हजारीबाग, कोडरमा, रामगढ़, ये दूसरा एरिया हो गया, ओके, दूसरा एरिया हो गया। फिर यहाँ पर गिरिडीह एक अलग है, ये ये तीसरा एरिया हो गया। फिर यहाँ पर बोकारो धनबाद, इसको एक साथ रखा गया है, ये चौथा हो गया, ओके। फिर इसके बाद लोहरदगा जो है, लोहरदगा ये पांचवा हो गया। और यहाँ पर गुमला सिमडेगा, ठीक है, तो ये छठा हो गया। रांची और खूंटी ये सातवां हो गया। और ये जो कोल्हान प्रमंडल के डिस्ट्रिक्ट है, इसमें ईस्ट सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और वेस्ट सिंहभूम, ये हो गया आठवां। अभी तक आठ हो गए। और आगे देखते हैं, देवघर जो है, देवघर ये हो गया नाइन्थ। फिर इसमें जो है साहिबगंज और पाकुड़, साहिबगंज और पाकुड़ ये हो गया ग्यारह, साहिबगंज और पाकुड़, ओके। फिर उसके बाद दुमका और जामताड़ा ये हो गया दस, और यहाँ एक बच जाता है गोड्डा, ये हो गया बारह, ग्यारह और बारह, तो टोटल बारह यहाँ पर उद्योग केंद्र है। तो ऑप्शन फोर इसका सही आंसर हो जाएगा, ओके, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी झारखंड में एक गर्म फसल नहीं है? गर्म फसल नहीं है। देखिए यहाँ पर आप जो देख रहे हैं सरसों, मक्का, मूंगफली, सब्जी, तो यहाँ पर जो सरसों है, सरसों जो है, यहाँ पर सरसों जो है ये रबी से जुड़ा हुआ है, रबी फसल से। देखिए यहाँ पर मेनली रबी, खरीफ और एक और होता है जायद, उसमें बहुत ही कम है, एक परसेंट से भी कम उसमें खेती होती है। तो रबी जो है ये ठंड में बोया जाता है। तो रबी में क्या क्या आता है? गेहूं, जौ, चना, तिलहन के सारे इसमें फसल आ जाते हैं। तो सरसों रबी में आएगा, ये ठंडा वाला हो गया। उसके बाद खरीफ में धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, मूंगफली ये सब आता है। ओके, तो ये खरीफ का हो गया। ये जो आप देख रहे हैं मक्का, मूंगफली, ये जो है ये आ जाता है खरीफ में। तो यहाँ पर सरसों जो है ये गर्म फसल नहीं है, तो सरसों इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, अगला देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है जमशेदपुर में पहली आयरन एंड स्टील उद्योग कब स्थापित हुआ? कितना बार ये रिपीट हुआ है? TISCO, Tata steel, Tata sorry Tata iron and steel company. तो ये जो है 1907 में स्टैब्लिश हुआ है, किसके थ्रू? जमशेद जी नौसरवानजी टाटा। ओके, लेकिन इनकी मृत्यु 1904 में हुई थी। इनकी सोच को आगे बढ़ाया गया, ये पूरा आइडिया इन्हीं का था और यही कारण है कि इनको जो है इसका फाउंडर माना जाता है। तो 1907 ऑप्शन वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य भारत में कोयला संसाधनों में नंबर एक स्थान में रखता है? झारखंड। झारखंड जो है, झारखंड कोल रिजर्व में भारत में सबसे आगे है। कोल रिजर्व में देखिए, अगर इंडिया की बात की जाए, इंडिया की बात की जाए वर्ल्ड में, तो पांचवा स्थान आता है इंडिया का, पांचवा स्थान। एक मिनट, ये थोड़ा ज़्यादा हेवी हो जा रहा है। तो इंडिया का वर्ल्ड में पांचवा स्थान आता है कोल रिजर्व में। लेकिन वहीं अगर हम लोग इंडिया के अंदर की बात करें तो इसमें झारखंड जो है प्रथम स्थान पर आता है। ओके, उसके बाद जो है उड़ीसा और छत्तीसगढ़ आता है। लेकिन आप इन तीनों को मिला दीजिए, झारखंड, उड़ीसा और छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तो ये जो है इन तीनों को मिलाने पर टोटल रिजर्व जो इंडिया का है उसमें से 70 परसेंट ये इसी एरिया में मिल जाता है। ओके, और झारखंड जो है प्राइम कोकिंग कोल सिर्फ और सिर्फ झारखंड में पाया जाता है पूरे इंडिया में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण जमशेदपुर का क्षेत्र निम्नलिखित कम, कंपायर से किस क्षेत्र तक सीमित है? ओके, तो ये कंपायर लिखा हुआ है यहाँ कमिश्नरी, तो किस क्षेत्र में ये आता है? जो औद्योगिक क्षेत्र है ये जमशेदपुर, आदित्यपुर। तो ये जो है आदित्यपुर, देखिए आदित्यपुर अगर शहर की बात आप करेंगे, तो ये शहर आ जाता है सरायकेला खरसावां में, ये शहर आ जाता है सरायकेला खरसावां में, लेकिन इसका कुछ एरिया जो है जमशेदपुर में भी आता है, ये बाउंड्री में आता है। और इसका हेडक्वार्टर जो है, इसका हेडक्वार्टर जमशेदपुर ही है, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर जमशेदपुर ही है। और जमशेदपुर कहाँ पर है? ईस्ट सिंहभूम में, ठीक है। और ईस्ट सिंहभूम कहाँ है? ईस्ट सिंहभूम है कोल्हान प्रमंडल में। ओके, तो कोल्हान प्रमंडल इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है निम्न में से एक केंद्रीय मंत्री ने झारखंड में अलग डीडी न्यूज चैनल 24/7 की घोषणा की। तो किसने की? तो ये जो घोषणा की गई थी ये उस समय वेंकैया नायडू जो है उस समय ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर थे। Okay, information and broadcasting minister. ये 2016 से 2017 तक जो है इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर रहे थे। अभी कौन है वो इंपॉर्टेंट है। तो प्रेजेंट में, प्रेजेंट में जो है उनका नाम है अनुराग, अनुराग ठाकुर। ओके, और इनका कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? इनका कॉन्स्टिट्यूएंसी है हमीरपुर, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। ओके, नेक्स्ट है हाल ही में, हाल ही में एक मिनट, हम्म, ठीक है, तो हाल ही में किस राज्य की सरकार ने जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने की घोषणा की है? जेपी आंदोलनकारी, जेपी आंदोलन, इससे भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो जेपी आंदोलन लोकनायक जयप्रकाश नारायण के नाम पे इन्होंने ये आंदोलन स्टार्ट किया था। इसको बिहार मूवमेंट, बिहार क्रांति के नाम से जाना जाता है या फिर संपूर्ण क्रांति के नाम से भी इसे जाना जाता है। और इससे बहुत से नेता जो भी फेमस हैं वो इसी से निकले, इसी से उभरे हैं। और ये जो है 1974 में हुआ था, ठीक है। और इस पर, इस आंदोलन में जो लोग शामिल हुए थे तो उनको जेपी आंदोलनकारी बोला जाता है और उनको पेंशन दिया जाता है। सबसे पहला स्टेट बिहार था जिन्होंने इसकी घोषणा की। ओके, तो बिहार जो है ये पहला और झारखंड दूसरा है। तो यहाँ पर क्या है कि किस राज्य की सरकार ने, ने घोषणा की, तो यहाँ पर रिसेंटली, रिसेंटली की बात हो रही है ना, तो डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पर झारखंड होगा, क्योंकि बिहार और झारखंड है, पहले बिहार ने किया और झारखंड हो जाता है रिसेंट में। ओके, तो ऑप्शन थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है झारखंड राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? तो सूर्य मंदिर जो है ये कहाँ पर है? ये है रांची में, रांची के बुंडू में सूर्य मंदिर स्थित है। ओके, अब यहाँ पर एक चीज आपको याद रखना है कि इसको जो जिसने बनाया है, संस्कृति विहार संस्कृति विहार जो कि एक चैरिटेबल ट्रस्ट है, इसके थ्रू इसे बनाया गया है। और जब इसे बनाया गया था तो इसके जो हेड थे वो थे सीताराम मारू, ठीक है। ये कहाँ पर है? ये रांची में है। और इसको, ये जो रांची का सूर्य मंदिर है, इसको पत्थर पर लिखी कविता के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किन चट्टानों को धात्विक खनिज का भंडार कहा जाता है? धात्विक खनिज का भंडार जो ये जो आप देख रहे हैं धारवाड़, धारवाड़ जो है ये आर्कियन ग्रेनाइट निस या फिर पैतृक चट्टान के नाम से भी जाना जाता है, ओके। और इसमें क्या है कि बहुत सारे इसमें लौह अयस्क पाए जाते हैं और झारखंड की भूमि का 90% में ये है ऐसा माना जाता है। तो ऑप्शन थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बोकारो स्टील प्लांट कब स्थापित किया गया? बोकारो स्टील प्लांट जो है ये 1964 में स्टैब्लिश हुआ है, ओके। और ये टिस्को के बाद दूसरी कंपनी है, second iron and steel company है। पहला कौन था? पहला था टाटा, टाटा आयरन स्टील कंपनी, दूसरा हो गया बोकारो स्टील प्लांट। ये जो है ये बोकारो में मारा मारी नाम का जगह है, ओके। मारा मारी कहीं लिखा रहता है, कहीं कहीं लिखा रहता है मारा फार, तो इस जगह पर ये है, ओके। और स्टैब्लिश हुआ था यहाँ पर। और ये क्या है कि <coughs> रसिया की मदद से इसे स्टैब्लिश किया गया था और ये सेल के साथ मर्ज हो गया, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ ये मर्ज कर दिया गया। तो 1974, अब यहाँ पर देखिए 74 तो है नहीं, अच्छा 74 मैंने 64 हो गया, सो माफ कीजिएगा 64। तो ऑप्शन वन जो है 1964 इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, 1964। नेक्स्ट है, दालमा वन्य जीव अभयारण्य कितना क्षेत्र में फैला हुआ है? तो ये जो है दालमा वन्य जीव अभयारण्य ये इंडियन एलिफेंट्स के लिए प्रसिद्ध है, ओके। और ये कहाँ पर है? ये है जमशेदपुर के नजदीक, जमशेदपुर से मात्र 10 किलोमीटर की दूरी पर है ये, ओके। और इसका जो एरिया है ये एक सौ पंचानवे स्क्वायर किलोमीटर है। इसको 1975 में इसका उद्घाटन हुआ और कम्प्लीटली ये बना है, मतलब स्टैब्लिश हुआ है 1976 में। दोनों डेट याद रखना है, ठीक है। कभी-कभी उद्घाटन पूछ लिया जाता है, कभी-कभी स्टैब्लिशमेंट पूछ लिया जाता है। तो एक सौ पंचानवे स्क्वायर किलोमीटर, तो यहाँ पर ऑप्शन फोर जो है ये इसका सही आंसर होगा, ओके। नेक्स्ट है, हुंड्रू फॉल्स से कौन सी नदी गिरती है? तो हुंड्रू फॉल्स जो है ये कहाँ पर है? ये है रांची में, ये रांची में हुंड्रू फॉल्स, ओके। और ये स्वर्ण रेखा नदी पर है, स्वर्ण रेखा नदी पर है, ठीक है। और इंडिया में अगर हाइट के एस्पेक्ट से देखा जाए तो थर्टी फोर्थ इसका नंबर आता है, 98 मीटर इसका हाइट है, 322 फीट। लेकिन ये सबसे ऊंचा वाटरफॉल नहीं है झारखंड का। सबसे ऊंचा वाटरफॉल कौन सा है? ये है बूढ़ा घाघ। इसको लोधा, लोधा आ, एक तो बूढ़ा घाघ इसका नाम है और लोधा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और इसलिए जाना जाता है क्योंकि इस नदी पर है, ये लोध नदी पर है, ठीक है। लोध नदी या फिर उसको बूढ़ा नदी बोला जाता है, बूढ़ा नदी भी बोला जाता है, ओके। ये देखिए इतना ये सबसे ज़्यादा हाइट है इसका, इसका हाइट जो है ये 143 मीटर है, 469 फीट, लेकिन उतना फेमस नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जंगलों के बीच में है। ये जो है पलामू टाइगर रिजर्व जो है वहाँ पर है और जंगलों के बीच में। अब कौन जाएगा जंगल के बीच में, तो कौन जाएगा यहाँ पर, ओके। तो इसलिए उतना जो है ये टूरिस्ट प्लेस नहीं हो पाया, लेकिन सबसे ऊंचा यही है। तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री स्वर्णरेखा नदी, ये इसका सही आंसर हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट है 1991 में बोकारो की स्थापना झारखंड के किन जिलों आ, से की गई है, किन जिलों में की गई है, ओके। देखिए मैंने इसको समझाया डिटेल में। 1833 में हजारीबाग बना था, 33 से 34 में हजारीबाग से बना गिरिडीह। कब बना? 6 दिसंबर 1972 को, ठीक है। इधर हजारीबाग, मानभूम और लोहरदगा था। मानभूम से बना धनबाद 1956 में। धनबाद में दो शहर थे, एक था चास और चंदन क्यारी, ठीक है। अब गिरिडीह से बनता है बोकारो और इस बोकारो में ये दो शहर धनबाद के भी शामिल कर दिए जाते हैं। और ये कब बनता है? ये बनता है 31 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को, ठीक है। तो ये किस किस से बना है? देखिए मैंने बोला था क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, इसलिए दोनों याद करना है। बोकारो सिर्फ गिरिडीह से नहीं बना, बोकारो धनबाद से भी बना है। तो यहाँ पर बोकारो जो बना है ये धनबाद और गिरिडीह दोनों सही आंसर हो जाएगा, मतलब ऑप्शन टू इसका सही आंसर है, ओके। नेक्स्ट है संथाल के संस्थापक पिता कौन है? तो संथाल के संस्थापक पिता जो है ये लुगुबुरु को माना जाता है, बोकारो के ललपनिया से इनका संबंध है। और ऐसा माना जाता है कि संथाल के जन्म से लेकर मृत्यु तक की जो रीति रिवाज होती है तो उसको जो है लुगुबुरु के द्वारा ही लिखा गया है, ठीक है। ये संथाल के जनक माने जाते हैं, पिता माने जाते हैं। और यहाँ पर बोकारो के क्षेत्र में एक धार्मिक स्थल है, ठीक है, जो कि इनसे जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन फोर लुगुबुरु हो जाएगा। नेक्स्ट है झारखंड का कौन सा जिला एमसीसी नामक प्रतिबंधित नक्सली संगठन द्वारा उग्रवादियों की हिंसा का एक बहुत गंभीर दौर से गुजर रहा है? माओवादी कम्युनिस्ट सेंटर। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हैं, लेकिन किसी एक को चुनना होगा तो आप चतरा को चुनेंगे। लातेहार नहीं चतरा, कई लोग लातेहार बोल सकते हैं, लेकिन चतरा इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, यहाँ ये ज्यादा है चतरा में और ज्यादा प्रभावित है चतरा। उसके बाद है वैद्यनाथ मंदिर झारखंड के निम्नलिखित शहरों में से कहाँ स्थित है? अब देखिए क्वेश्चन तो ईजी है, ये सब कोई बता सकता है, लेकिन इस पर बेस्ड जो एक्सप्लेनेशन है, जैसे कि इसको किसने बनाया, इसको बनाया है राजा पूरनमल ने, जो कि गिद्धौर वंश के, गिद्धौर वंश के दसवें राजा हैं। ओके, दसवें राजा थे। इसके बाद भारत में बारह ज्योतिर्लिंग है, तो बारह ज्योतिर्लिंग में से एक ये हो गया, ठीक है। उसके बाद ये जो देवघर में मंदिर है, इसके प्रांगण में बाईस मंदिर है। किसी वीडियो में मैंने बताया था बारह, बाईस होगा, बाईस मंदिर है। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स हो गए वैद्यनाथ मंदिर, और इसी की कुछ दूरी में देवघर में ही त्रिकुट पहाड़ी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देवघर, ऑप्शन फोर। ठीक है, यहाँ पर सावन के महीने में श्रावणी मेला लगता है। नेक्स्ट है <coughs> धनबाद एक जिला कब बना था? मानभूम के कुछ क्षेत्र बंगाल में शामिल हो गए, कुछ क्षेत्र से धनबाद बना। इसमें देखिए दो डिवीजन था, एक था सदर और एक था पुराना धनबाद। पुराना धनबाद, तो पुराना धनबाद को कंप्लीट लिया गया और इसमें जोड़ा गया सदर के दो शहर, चास और चंदन क्यारी, तो इसको जोड़ा गया इसमें। ओके, और ये मिलकर बन गया धनबाद। कब? ये बना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, तो उन्नीस सौ छप्पन जो है इसका ऑप्शन थ्री ये सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है झारखंड राज्य के दुमका जिले में स्थित है, जिसके अंतर्गत ये किस परगना में? संथाल परगना में आता है। ओके, दुमका जो है ये संथाल परगना में आता है। संथाल परगना में और कौन कौन से हैं? देवघर हो गया, दुमका हो गया, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, जामताड़ा। ठीक है, तो ये छह डिस्ट्रिक्ट आते हैं संथाल परगना में। ऑप्शन वन इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है औद्योगिक विकास और खनन से खनन की दृष्टि से, From the industrial growth and mining quarrying point of view, which district has leading position in Jharkhand? सबसे इंपॉर्टेंट जो है ये है सिंहभूम का क्षेत्र। सिंहभूम में पूर्वी रहे वेस्ट रहे आप टिक कर दीजिए, दोनों रहे तो पूर्वी टिक कीजिए। ऑप्शन वन जो है इसका सही आंसर होगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ईस्ट सिंहभूम वेस्ट सिंहभूम दोनों ही, यहाँ पर तांबा, यूरेनियम बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट है और बहुत बार क्वेश्चन रिपीट भी होता है उससे। नेक्स्ट है स्वर्ण रेखा नदी जो है ये किस दिशा से किस दिशा की ओर बहती है। ये जो मैप है तो यहाँ से निकलती है लातेहार जो है, ये स्वर्ण रेखा नदी जो है ये रांची से, लातेहार नहीं माफ कीजिएगा, ये रांची से, रांची के नगरी क्षेत्र से ये निकलती है, ओके। और ये इस डायरेक्ट ऐसे है इसका डायरेक्शन, ठीक है, इस तरह से डायरेक्शन इसका है, ये इस तरह से बंगाल की खाड़ी में मिलती है, मतलब कि साउथ की तरफ ये जा रहा है और साथ ही साथ ये ईस्ट की तरफ भी जा रहा है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ये हो जाएगा कि ये जो है देखिए ये कहाँ पर है झारखंड में, ये वेस्ट की साइड है, ये वेस्ट है, ओके, ये ईस्ट है, ये नॉर्थ है और ये साउथ है। तो अभी जो पोजीशन इसका है ये वेस्ट में है, ठीक है, ये वेस्ट की साइड है, तो वेस्ट से, ठीक है, रांची तो यहाँ पर है, थोड़ा ऊपर बन गया रांची तो इस क्षेत्र में है। ये वेस्ट से कहाँ जा रहा है, वेस्ट से ये जा रहा है साउथ ईस्ट में जा रहा है, ये साउथ और ईस्ट, ये साउथ ईस्ट में जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर west to south east direction option four इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस तीस क्वेश्चन हो गए हैं सेट टू चाहिए। इसके बाद नया टॉपिक स्टार्ट होता है, ये मैथ का हो गया, मैथ और रीजनिंग का। तो इसी तरह से हर सेट के क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे, ओके। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में, धन्यवाद।